नमस्कार, सबसे पहले तो मैं उन सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाता हूँ जिन्होंने मुझे इस वीडियो को बनाने के लिए प्रेरिक किया है और उन सभी लोगों से मेरा अनुरोध है कि यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है त और इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें मैं ट्रावल इंडस्ट्रिस से जुडा हूँ तो जबी भी मैं नाशिक सूरत या मुंबई के लोगों से मिलता हूँ तो वो मुझे एक बात जरूर पुछते है कि कोई एक ऐसी जगा बताईए जो एक दिन के पिकनिक मुंबई से तो केवल 90 किलोमेटर पर हैं और सूरत मुंबई से 170 किलोमेटर पर नैशनल हाइवे नंबर 48 पर तो यदि आप मुंबई से आना चाहते हैं तो आपको नैशनल हाइवे नंबर 48 पर गुज्राट की और सीधा चलना है और जब उमर गाउं के लिए मोड आए तो आपको यहां से राइट मुड़ना है, ब्रीच के नीचे से चलते हुए, यहां से एक घंड़े का रास्ता जरूर है, वैसे ही यदि आप सूरत से, बलसार से या गुजुरात की तरफ से आ रहे हो तो आपको वापी तक सीधा चलना है, वापी के में चार अस्ते पे यानि की ज सिल्वास की और लेफ्ट मुड़ना है, यहां से सिल्वास होते हुए तकरिबन एक देड़ गंटे का रास्ता जरूर है, और यहां नहीं आना चाते हो तो आप भिलार तक सीधा जा सकते हो, और भिलार से लेफ्ट अन ले सकते हो, और वहां से भी वापी की तरह एक या में बिलकुल लग सकता है, तो मैं यह समझता हूँ कि अब तक तो आप ने इस जगा के नाम के बारे में सही अनुमान तो लगा ही लिया होगा, तो जी यह जगा दादरा और नगर रहविली जो की संग प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी और गुजरत, दोनों के बॉर्डर से कम नहीं है और चोड़ाई एक किलो मेटर से कम नहीं है, तो इसके आसपास के पहाड़ियों पे या जील के किनारे आप पूरा दिन वक्त गुजार सकते हो या फिर बोटिंग का आनन भी ले सकते हो, और जो यहां की बोट्स है, उनको देखकर आपको कश्मीर की शिकारा याद जरूर आएगे, और यदि आप टू विलर लेके आया हो और इस जील के उस और आपको जाना हो दी, तो यहां पे फ्री ओफ कोस्ट फैरी सर्विस है, जो एक एक गंटे के अंतराल पे चलती है, और कुछ साल पहले तक यहां कोई पुल नहीं था, और नहीं कुछ और जिल के उस किनारे पर सिवाए के घंगोर जंगल, और मान लीजिए कि यदि आपको जिल के इस और से उस और तक जाना भी होता, तो आपको यहां से होते हुए सिल्वास के रास्ते से 35-40 किलोमेटर घूम कराना पड़ता, लेकिन जब यहां पे पुल बन चुका है, तो इस पुल से होते हुए आप जिल के उस किनारे पर आसानी से जा सकते हो, यह मैं आप से इसके लिए कह रहा हूँ कि आप कोई भी हो यदि यह जगा देखने के बाद में आपको लगे ऐसा कि यहां से सिल्वास जाना है दूसरे दिन, तो इसी जगा के आसपास में कई सारे से उसके उपर मैं एक अलग से वीडियो बनाओ, तो आप मुझे प्लीज कॉमेंट बॉक्स में लिख कर बताईएगा, तो उन सारे रिसॉर्स और सिल्वास में कई सारे टूरिस्ट अट्रैक्शन्स हैं, जैसे कि बटरफलाइपाक, वसोना, लायन सफारी, खानवेल भी हैं, जहां पर अक्सर फिल्म की शूटिंग भी हुआ करती थी कुछ सालों पहले, एक और आप्शन ये हैं कि यहां से आप दमन की ओर जा सकते हो, और वहां पर भी जो टूरिस्ट अट्रैक्शन्स हैं, उन्हें देख सकते हो, और यदि यहां से आगे चलना हो वंबई क के तरफ तो आपको कोस्टल हाइवे से होते हुए उमर गाउं में बीच है, डाहनों में बीच है और पालगर में भी बीच है, और यदि आप गुजरात तरफ जाना चाते हो, तो यहां से यानि कि दमन्ड से वलसार की और तक का सीधा रास्ता पड़ता है, और वहां से आप नाम है दूधनी, तो यह जगा दूधनी के नाम से ही मशूर है, और यदि आप जील के उस किनारे जाना चाते हो, यानि कि कहीं से भी आप उस किनारे पर आना चाते हो, तो उस किनारे पर जो गाउं वसा है, उसका नाम है कौनचा, मेरे बनाये हुए दूसरे काफी सारे वी कर जरूर बताईएगा और यही थी सारी चीजे जो मैं आपको इस वीडियो के माद्यम से आज बताना चाहता था यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें और आपके जो भी कॉमेंट्स है इसे कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और इस वीड क्झा है झाल खागरा थाहता मेंट्स हें जरूर ब 반ज जरू है फीजे होला मेंट्स आज खेले का शूलर को कि मोरी बताग रिज़ इस नहे